नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में अपनी फसल को कीटों से बचाने के लिए Pheromone trap लगाना सीखेंगे। एक Pheromone trap के तीन हिस्से होते हैं। एक हरी प्लेट, एक टी आकार की पिन और पीले रंग की फनल के साथ लगी हुई संग्रह थैली। ट्रैप में लगने वाला कैप्सूल इस प्रकार के एल्यूमिनियम पैकेट में आता है। इस पैकेट में एक कैप्सूल पाया जाता है। यह कैप्सूल कुछ ऐसा दिखता है। हम टी आकार का पिन इस ट्यूब के अंदर डालेंगे। पिन की नोक इस तरह से बाहर निकली दिखनी चाहिए। अब हम इसे लेकर इस हरी प्लेट के बीच में डालेंगे। यह कुछ इस तरह से बंद हो जाएगा और लटकेगा। इस टी आकार के पिन का उपयोग करने का उद्देश्य कैप्सूल को हरी प्लेट की वजह से होने वाली तेज गर्मी से बचाता है। इसके कारण यह चारा 30 दिनों की अवधि के लिए खेत में कारगर रहेगा। एक बार जब कैप्सूल पक्के तरीके से लग जाए तब तीन पैरों वाली पीली रंग की कीप लें। इस पीली कीप के तीन पैरों को हरी प्लेट के तीन छेदों के अंदर धीरे से दबाकर उसे अच्छे से बंद कर दे। हमारा Pheromone trap अब तैयार हो जाएगा। खेत में इसे कारगर रूप से स्थापित करने के लिए टी आकार की फनल के पीले हिस्से वाले हैंडल को एक डंडे में थोड़ा ऊपर वाले हिस्से पर मजबूती से बांध दें और इसी प्रकार थैली के निचले भाग को भी डंडे से बांध दें और ध्यान दें कि इसकी थैली बिना कहीं से मुड़े इस तरह से सीधी होनी चाहिए। थैली के निचले हिस्से को रस्सी से बांधना इसलिए जरूरी है ताकि तेज हवा चलने के दौरान यह उड़े ना। अब यह खेत में लगाने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया है। कुछ बातों पर ध्यान देना जरूरी है, जैसे यह हरी प्लेट फसल की छतरी के ठीक ऊपर होनी चाहिए। यह है आपके फसल की छतरी और यह हरी प्लेट जो कि फसल के स्तर से एक फीट ऊपर होनी जरूरी है। अच्छी संख्या में कीट पकड़ने के लिए यह एक उचित लंबाई है। अगर आप ऊंचाई बढ़ाएंगे या घटाएंगे तो कीट ट्रैप में कम संख्या में एकत्रित होंगे। और आप अगर विशेष रूप से पत्तेदार सब्जियां जैसे गोभी, फूल गोभी उगाते हैं तो उसके लिए ट्रैप छतरी जमीनी स्तर से तीन फीट ऊपर होनी चाहिए, क्योंकि यह इनमें लगने वाले कीड़ों के उड़ान की रेंज है। ट्रैप को समय समय पर साफ करें। इससे आपको पकड़े गए कीटों की संख्या और कीट वृद्धि की अवस्था जानने में मदद मिलेगी। इससे आपको कीट के अंडे देने वाले चरण का भी पता चल जाएगा। जैसे ही आप ट्रैप में पकड़े गए कीटों की संख्या में वृद्धि देखते हैं, आप समय रहते छिड़काव या किसी अन्य उपायों को अपनाकर उचित कीट प्रबंधन सुनिश्चित कर सकते हैं, जिससे आपकी फसल और आमदनी में वृद्धि होगी। धन्यवाद।